अलो फ्रेंट्स फ्रेंट्स वेलकम टू एवन ट्यूटर आप देखें बिहार पॉलटेक्निक थाड़ रौंड का सीट अलोटमेंट का रेजलट आ चूका है तो इस वीडियों हम लोग देखेंगे कि आपको पॉलटेक्निक करना करेजल करेदा तो फरीड इसका जो लिंक है आपको डिसक्रिस्यच्व में मिल जाएगा आप लोग यहां से जाके अपना रिजल्ट को यहां पर अपना रॉल नंबर पासवर्ट सेक्रिटी कोड डाल के साइनिन करके चेक कर सकते हैं देखे नियुद इपका बिहार पॉल जा 19 तो यहां देख सकते हैं पर टेक्निक इंजिनियरिंग के अधार पर थर्ड राउंड ओन्लाइन सीट अलोटमेंट डोकुमेंट वेरिफिकेशन एवां नामांकन के संब्धम इंफर्मेशन कुछ दिया गया है जैसा कि यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि थर्ड राउ आपका डोकुमेंट का डाउंड करने का हवा आप से लिए के 14 तक तक कर सकते हैं अब लिए सभी कांसलिंग में निर्धायत नहीं मतलब कि कांसलिंग के लिए निर्धायत कांसलिंग का मतलब को वैसे क locksLL ikon सकते है यह कांसलिंग कंग्रेड हुए उन्हें डोकुमेंट वेरिफिकेशन एवं नामांकन हेतु दूतिय काउंसलिंग का डोकुमेंट वेरिफिकेशन शिरिफ लाना आनिवार है ठीके वैसे अभ्यारती जिने तिरतिय चकर काउंसलिंग अपर ग्रेडेशन के उपरांत भी इस चकर में सेम इंस्टिचूट ही प्रत्थम एवं दूतिय काउंसलिंग में नहीं हुआ था परन्तु तिरतिय काउंसलिंग में आवंटन हुआ है वैसे भ्यारती को डोकुमेंट वेरिफिकेशन के समय आवंडिट संस्थान के फ्री स्ट्रक्चर के अनुसार संबंदित संस्थान का सुख जमा करने के लिए नाम अंकल लेना अनिवार है सभी संस्थानों का फ्री स्ट्रक्चर परस्त के पर उपलब्द है यह आपका जो ऑफिसल जो लिंक आपको डिस्क्रिशन मिल जाएगा वहां से जाके आप लोग फ्री स्ट्रक्चर कर सकते हैं आप देखिए फिर परकासित विग्यापन ही अन सब्सक्राइब कर सकते हैं मैंने बता दिया कैसे आपको अपना पल्टेक्निक ठर्ड राउंड सीट अलोट्मेंट का जो रेजल्ट है चेक करना इसका भी लिंक डिस्क्रिशन मिल जाएगा एन ओफिसल पेज का भी जो लिंक है फ्रेंट वेबसाइट का वह भी